दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ऐसे 25 aquarium fish की जो आप अढ़ाई फीट के टैंक में रख सकते हो 2.5 फीट के आप टैंक में रख सकते हो वेरी इजीली। दोस्तों, यहाँ पे वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन रहता है उसको प्रेस करो, क्योंकि ऐसे मैं नए नए वीडियोस लाते रहता हूँ वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। इस वीडियो में ऐसे में कुछ कैटेगरी के वाइज जाने वाला हूँ, जो कि आपको पता चलेगा कौन से aquarium fish कौन से कैटेगरी के है और उसको हम लोग रख सकते हैं 2.5 फीट के टैंक में। दोस्तों, पहले हम लोग बात करते हैं लाइव बेरर फिशेस के। तो लाइव बेरर फिशेस में आते हैं मॉली प्लेटी, गप्पी और सॉल्डेल। तो molly fish आप नौ फीमेल रख सकते हो, चार आप मेल रख सकते हो। प्लेटी fish के नौ फीमेल आप रख सकते हो, चार मेल रख सकते हो। guppy फिशेस के नौ मेल आप रख सकते हो, चार फीमेल रख सकते हो। सॉल्टेल fish के नौ फीमेल आप रख सकते हो, चार आप मेल रख सकते हो। इन सारे जो कैटेगरी है उनमें मैं आपको बताएगी सेम रेशियो रहेगा नौ और चार का। अगर आप 2.5 फीट के टैंक में आप रखना चाहते हो तो, पर ध्यान में रखो ये सारे फिशेस है, इनकी जो फीमेल्स रहेगी वो एक एक करके 20 से 30 दिनों में बेबीज देगी। तो आपको एक स्पेयरली टैंक आपको पहले से प्रिपेयर करना चाहिए। इसमें जो aquarium fish है वो कैटेगरी है बाप फिशेस की। तो यहाँ पे तीन फिशेस है मैंने सेपरेट की है 2.5 फीट के लिए। एक है tiger barb, दूसरा है रोजी बाब, तीसरा है चेरी बाब। तो tiger barb आप रख सकते हो 12 क्वांटिटी में, इनको स्कूल में रखना पड़ता है, एक साथ रखना पड़ता है, तो 12 क्वांटिटी में आप रख सकते हो tiger barb fish को। रोजी बाब आप रख रहे हो तो 15 क्वांटिटी में आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। और चेरी बाब आप रख रहे हो तो 15 क्वांटिटी आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। बाद में जो अगली जो कैटेगरी रहेगी वो है टेट्रा फिशेस की। तो टेट्रा फिशेस में यहाँ पे फोर जो aquarium fish है वो मैंने सेपरेट करके रखे हैं। एक है ब्लैक्स का टेट्रा, दूसरा है neon tetra, तीसरा है cardinal tetra और फोर जो है वो रमिनोस टेट्रा। पहला जो है वो ब्लैक्स का टेट्रा, जिसको हम लोग वीडो टेट्रा भी बोलते हैं, तो आप 12 क्वांटिटी में आप रख सकते हो ब्लैक्स का टेट्रा को। उसके बाद है neon tetra, तो neon tetra को आप 15 क्वांटिटीज़ में आप रख सकते हो आपके 2.5 फीट में। सेम cardinal tetra का भी क्वांटिटी वो 15 ही रहेगा और रमिनोस टेट्रा का भी जो क्वांटिटी है वो भी 15 ही रहेगा। तो सारे जो aquarium fish है, स्कूलिंग fish है, इसके लिए आपको सारे एक साथ ही आपको ग्रुप में ऐड करने चाहिए आपके 2.5 फीट के टैंक में। आज में जो मेरी जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो है बॉटम ड्वेलर्स। तो बॉटम ड्वेलर्स मतलब जो aquarium फिशेस रहते हैं उनको बॉटम में रहना पसंद रहता है और यूजुअली आपको बॉटम में दिखेगी या फिर किसी फ्लैट सरफेस है उसमें आपको दिखेंगे, उनको यूजुअली बॉटम ड्वेलर्स यहाँ पे बोला जाता है। तो बॉटम ड्वेलर्स में यहाँ पे मैंने तीन जो aquarium fish है वो बाइफरगेट किए सेपरेट किए है 2.5 फीट के लिए। पहला जो है वो bristlenose pleco, दूसरा है कोरिडोरस कैटफिश है और तीसरा है कुली लोचेस। तो आप bristlenose pleco को आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में, सात से छः क्वांटिटी में आप रख सकते हो। कोरिडोरस कैटफिश रहेगा तो सात से आठ क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। और उसके बाद है कुली लोचेस, तो कुली लोचेस को आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में, चार से पाँच क्वांटिटी आप रख सकते हो। बाद में जो aquarium fish है उसकी मैं कैटेगरी यहाँ पे आपको मैं बताने को जा रहा हूँ, वो है gourami fish. Gourami fish में यहाँ पे मैं फोर जो aquarium fish है जो यूजुअली आपको aquarium शॉप में मिल जाएगा तो उसके बारे में बात करूँ। पहले है ड्वार्फ गुरामी है, दूसरा है हनी गुरामी, तीसरा है थ्री स्पॉट गुरामी, फोर्थ है गोल्ड गुरामी। तो ड्वार्फ गुरामी आप पाँच से छः क्वान्टिटी आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। हनी गुरामी भी आप पाँच से छः क्वान्टिटी में आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। बाद में थ्री स्पॉट गुरामी है तो आप थ्री स्पॉट गुरामी को आप चार से पाँच क्वांटिटी में आप रख सकते हो। उसके बाद है गोल्ड गुरामी, तो गोल्ड गुरामी आप चार से पाँच क्वांटिटी में आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। बाद में यहाँ पे जो कैटेगरी है वो है ram cichlid. मुझे बहुत सारे जो हमारे जो व्यूअर्स है वो पूछते रहे कि हम लोग कौन सी सिकलेट छोटे से टैंक में रख सकते हो, तो यहाँ पे है ram cichlid आप रख सकते हो। इस वीडियो में आपको मैं दो सिकलेट है आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में, वो रिकमेंड करता हूँ। एक तो है german blue ram और दूसरा है electric blue ram. इन दोनों की आप फोर फोर क्वांटिटी की aquarium fish आप फोर क्वांटिटी में रख सकते हो आपके 2.5 फीट के टैंक में। एक तो आप german blue ram आप चार क्वांटिटी में रख सकते हो या फिर electric blue ram आप चार क्वांटिटी में रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। दोस्तों यहाँ पे हम लोग कुछ इंडिविजुअल फिशेस भी है वो देखते हैं कि कौन से 2.5 फीट के लिए अच्छे रहेंगे, एकदम बढ़िया रहेंगे। तो पहली बात है एंजल fish आप रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में, आप चार से पाँच क्वांटिटी आप रख सकते हो, बट ये मीडियम साइज़ के होने चाहिए। बाद में दोस्तों यहाँ पे मैं goldfish की बात करूँगा तो goldfish आप दो से तीन आप goldfish रख सकते हो 2.5 फीट के टैंक में। उसके बाद है जेब्रा डेनियो, तो जेब्रा डेनियो आप 12 से 15 क्वांटिटी आप रख सकते हो 2.5 फीट की टैंक में। और उसके बाद है हार्ली क्यून द्रासबोरा, तो हार्ली क्यून द्रासबोरा आप रख सकते हो 15 से 18 क्वांटिटी आपके 2.5 फीट के टैंक में। दोस्तों ये जो 25 aquarium फिशेस थे इनमें से कोई भी एक फिशेस आप एज पर क्वांटिटी जो मैंने आपसे डिस्कस की वो आप 2.5 फीट के टैंक में इजीली रख सकते हो किसी दिक्कत के बिना। दोस्तों ये जो मेरा वीडियो था ये 2.5 फीट के टैंक में आप कौन से aquarium फिशेस आप पीसफुली रख सकते हो उसके ऊपर था। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। मिलते कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ, तब तक दोस्तों take care everyone and bye.